हाल के महीनों में हमने देखा कि Congress के कई दिग्गज चेहरों ने पार्टी छोड़ दी और ज़्यादातर लोग BJP के साथ हो लिए। अगर महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में हमने देखा कि पहले मिलिंद देवड़ा ने पार्टी छोड़ दी, एकनाथ शिंदे वाली शिवसेना में चले गए, उसके बाद अशोक चौहान ने पार्टी छोड़ी, BJP में चले गए। अब हाल ही में संजय निरुपम को भी पार्टी से निकाल दिया गया और उनकी भी विरोधी खेमे में जाने की खबर आ रही है। Congress से इस तरह से लोग क्यों अलग हो रहे हैं और खास करके ऐसे लोग जो कि दिग्गज नेता रहे हैं पार्टी के, ये एक बड़ा सवाल है। और ना केवल अभी मैंने जो आपको महाराष्ट्र के नाम गिनाए, महाराष्ट्र का जो पड़ोसी राज्य है गुजरात, उस गुजरात राज्य के Congress के कई दशकों से एक बड़ा चेहरा थे Arjun Modhwadia जी, उन्होंने भी बीते महीने ही पार्टी छोड़ दी और BJP के साथ हो लिए। तो क्या कारण है उनके अपने पार्टी छोड़ने के पीछे और Congress की इस दुर्गति के पीछे? इस बारे में बातचीत के लिए मेरे साथ अर्जुन जी मौजूद हैं। अर्जुन भाई, NDTV में आपका स्वागत है।
Thank you
सबसे पहले तो मैं आपसे समझना चाहूँगा कि आपका खुद का पार्टी छोड़ने का क्या कारण रहा कि आपने Congress को नमस्ते कह दिया और आप BJP के साथ चले गए। इतने सालों से हमने देखा कि आप एक बड़ा ही मुखर चेहरा थे Congress के, BJP के खिलाफ जब भी मैं चुनाव के वक्त आपसे बात करने आता था, मुलाकात करने आता था, तो आप बड़े ही आक्रामक तरीके से अपनी बात रखते थे और BJP को घेरते थे, लेकिन आज आप उसी पार्टी के साथ हो लिए हैं।
जी, आपको ये जानने का इंटरेस्ट है, मुझे खुशी है, लेकिन Congress पार्टी में ये जानने का किसी को इंटरेस्ट नहीं है। प्रॉब्लम वही है कि आज जो जो लोगों ने एक जनरेशन, दो जनरेशन, तीन जनरेशन से Congress में थे, वो आज पा, पार्टी छोड़ के BJP में शामिल हो रहे हैं। मैं तो फर्स्ट जनरेशन लीडर हूँ, लेकिन गुलाम नबी आज़ाद, कैप्टन अमरिंदर सिंह से लेकर बहुत सारे लोगों ने जो दिल्ली में काम किया, उन्होंने पार्टी छोड़ी। मैं भी यहाँ Congress का यहाँ उसी समय चेहरा था कि जब यहाँ अब के हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी यहाँ के मुख्यमंत्री थे, अमित शाह जी यहाँ के गृह मंत्री थे, उसी समय वहाँ मैं यहाँ लीडर ऑफ अपोजिशन रहा और Congress का अध्यक्ष भी रहा। लेकिन जिस तरीके से 2015 के बाद पार्टी में जो बदलाव आया, जिस तरीके से एक कोटरी ने पूरा कब्जा कर लिया वहाँ, और ये कोटरी को कभी चुनाव कैसी तरह लड़ा जाता है, लोगों की समस्या क्या है, कार्यकर्ताओं की समस्या क्या है, उसकी कोई समझ ही नहीं थी और वही चला रहे थे।
सिर्फ कहीं बुक में Congress के बारे में पढ़ा होगा या पेपर में पढ़ा होगा या कोई आर्टिकल किसी ने पढ़ा होगा। ऐसे लोग जिन्होंने कभी चुनाव लड़ा नहीं, कभी लड़ाया नहीं, कभी जनता के कभी डिस्ट्रिक्ट का या ब्लॉक के लेवल पर काम नहीं किया, राज्य लेवल पर भी काम नहीं किया, सीधा डायरेक्टली वहाँ दिल्ली पहुँच गए और उन्होंने डिसीजन लेना शुरू किया। और इसकी वजह से आज Congress पार्टी है वो पूरी जनता से विमुख हो चुकी है, कार्यकर्ता से विमुख हो चुकी है। ये तो छोड़िए, वहां तक तो ठीक है, इवन लीडर के साथ भी वो विमुख हो चुकी है। उसके उस समय सब लोग अगर राजनीति में किस लिए आते हैं, राजनीति में इसलिए हम सब लोग आते हैं कि हम जनता के जीवन में कुछ बदलाव ला सकें। हमने मुझे लगा कि यहाँ मुझे कोई बद, जो जनता के जीवन में बदलाव लाने के लिए जो पार्टी थी, पॉलिटिकल पार्टी होती है, वो आज Congress में नहीं है। सिर्फ नरेंद्र मोदी जी का विरोध करना, व्यापारियों का, बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट का विरोध करना और यही एजेंडा लेकर लोगों के सामने जाना, इससे देश की तरक्की नहीं होगी, जनता की तरक्की नहीं होगी और पार्टी की भी तरक्की नहीं होगी। ये, ये सोच समझकर बहुत मैंने लंबे अरसे तक राह देखा। आठ साल तक मैं अपनी बात समझाने की कोशिश की कि जनता के जोड़ से जुड़ने के लिए क्या करना चाहिए, लेकिन किसी को इसमें इंटरेस्ट नहीं थी। सबको ये थे कि वहाँ जो दिल्ली में एक दो लीडर बैठे हैं उसको कैसी तरह खुश रखा जाए या उनकी कोटरी को कैसी तरह खुश रखा जाए। मैं ये खुश करने वाला नहीं था, मैं तो लड़ाई लड़ने वाला था और मुझे लगा कि अभी वहाँ कोई गुंजाइश ही नहीं है। और उसी जगह मैं नरेंद्र मोदी जी, हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी और अमित शाह जी, दोनों का मैं, जेपी नड्डा जी, मैं उसका आभारी हूँ कि उन्होंने मुझे यहाँ वेलकम किया पार्टी में। और यहाँ गुजरात के जो नेतृत्व थे सी आर पाटिल जी और भूपेंद्र पटेल जी मुख्यमंत्री हैं हमारे, उन्होंने मुझे पार्टी में ज्वाइन करवाया।
आपने कोटरी की बात की, Congress में कौन सी कोटरी है जो इस वक्त हावी हो गई है? वो कौन लोग हैं, कौन नेता है उसके?
जो लोग ने कभी नाम मुझे क्या बताने की, छोटे छोटे लोगों के नाम बताने से क्या फायदा है, जिन्होंने कभी अपने स्टेट का प्रेसिडेंट भी नहीं रहे, एक डिस्ट्रिक्ट भी नहीं संभाला, ऐसे लोग आ गया।
आप नाम नाम अगर बता।
मेरे जैसे लोग जो यूथ Congress में ब्लॉक प्रेसिडेंट थे, वहां से लेकर प्रदेश का नेतृत्व किया, ऐसे अनुभवी लोग चारों ओर देश में से जा रहे हैं। और हम हमारे जैसे लोग ये छोटे छोटे लोगों के क्यों रिपोर्ट करें? उसका मतलब क्या है? उसको ये मालूम नहीं है कि कौन घोड़ा है कौन गधा है। दोनों का कलर एक दिखाई सर, एक सरीखा दिखाई दे रहे हैं, इसलिए दोनों को मानते हैं, या गधा मानते हैं दोनों को, या दोनों को घोड़ा मानते हैं। ऐसे लोगों से बहस करने का क्या मतलब है?
एक आरोप ये भी लगता रहा है, Congress की ओर से लगाया जा रहा है कि, और दूसरी विपक्षी पार्टियों की ओर से भी, कि जो लोग आज Congress को छोड़कर जा रहे हैं या दूसरी विरोधी पार्टियों को छोड़कर जा रहे हैं, चाहे महाराष्ट्र हो या पश्चिम बंगाल हो, तो ऐसे लोगों को कहीं ना कहीं डर दिखाया गया ईडी का, सीबीआई का, कि केंद्रीय एजेंसियां उनके पीछे लग जाएंगी, उनको आपराधिक मामले में फंसा दिया जाएगा। तो क्या हकीकत कुछ ऐसी भी है कि आपको भी कुछ इसी तरह की धमकी दी गई कि किसी कोई मामला आपके खिलाफ दायर किया जाएगा या आपके खिलाफ कोई कार्रवाई होगी, इस डर से आपने ज्वाइन किया?
देखो, पहली बात मैं पहले अपनी दूसरी बात बता दूं आपको कि कुछ लालच से जाना था किसी को, तो जब भारतीय जनता पार्टी को ज़रूरत होती थी उस समय जाते हम, लेकिन आज के दिन में भारतीय जनता पार्टी को गुजरात में तो एक सौ छप्पन सीट है एक सौ बयासी में से, और ये चुनाव के बाद एक सौ साठ हो जाएगा, और छब्बीस में से छब्बीस जनता भारतीय जनता पार्टी के पास है गुजरात में से लोकसभा की, और ये चुनाव के बाद छब्बीस में से छब्बीस आएगी। और हमारे जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उन्होंने जैसी तरह कहा सी आर पाटिल जी ने कि पाँच लाख से ज़्यादा लीड से हम यहाँ आएंगे। इसलिए ऐसा तो नहीं था कि मुझे उसी समय जाना चाहिए था जब भारतीय जनता पार्टी की सीटें कम थी, उनको ज़रूरत थी, लेकिन तो भी वो कार्यकर्ता की कीमत जानते हैं कि सामने भी काम करने वाला है, सक्षम है, लोगों से जुड़ा हुआ है, तो उनको अपनी पार्टी में रखना चाहिए, लाना चाहिए। लेकिन वो पार्टी अपने ऐसे कार्यकर्ता को रिटेन करना नहीं चाहती। दूसरा जो आपने कहा, हर दफ़ा यही बात आती है कि ED, CBI, income tax, CAG, NIA जो भी है वो सब उसके डर से जाए हैं। मैं यहाँ चालीस साल से मैं स्टूडेंट था तब से मैं राजनीति में हूँ। सीबीआई, ईडी, इनकम टैक्स की बात छोड़िए, मेरे घर पर कभी पुलिस कांस्टेबल भी नहीं आया, एक क्रिमिनल केस मेरे पर रजिस्टर नहीं हुआ है आज के, जब कि मैं भारतीय जनता पार्टी के सामने बेबाक तरीके से लड़ता था, मुझे किसी ने परेशान नहीं किया आज तक। इतना ही नहीं, गुजरात के जो आज के नेतृत्व है उसके यहां भी कोई पुलिस नहीं गई, ईडी सीबीआई की बात छोड़ दीजिए, इनकम टैक्स की, लेकिन पुलिस भी नहीं गई। लेकिन कहीं धुआं निकलता है तो कहीं आग लगती होगी, लगी होगी, इसलिए ईडी सीबीआई इसके यहां जाती है कि कहीं ना कहीं कुछ छोटा या बड़ा कुछ ना कुछ उसका फॉल्ट है तो वहां जाते हैं। हमारे यहां तो कभी नहीं आए।
हम तो विधानसभा में हो, बाहर हो। आज मैं Congress में कोई ये नहीं कहेंगे कि Arjun Modhwadia ने कभी आ, क्या है विदाउट कमिटमेंट कोई काम किया है, कमिटमेंट से काम किया। और यही इसके लिए मुझे यहाँ स्वीकृति हुई है कि मैं जहाँ था वहाँ भी कमिटमेंट के साथ काम करता था और आज यहाँ भी है। इसलिए ये ये बात गलत है, जाने वाले को इसी तरह कहते हैं, लेकिन मेरे सामने एक सिंगल ऑफेंस भी आज इतने 20 साल तो मैंने नेतृत्व किया Congress का यहाँ, और वो भी नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह जी के सामने, तो भी मुझे कोई डर नहीं लगा, डराया भी नहीं गया कभी। लेकिन ये हर लोगों के सामने यही बात करनी ये गलत बात है। ईडी सीबीआई को जिन, जिनको जिन्होंने कुछ न कुछ गलत किया है वहां जाएगी, तो क्या उसमें गलत है?
अर्जुन जी, चलिए, एक तो आपने कहा कि संगठन संगठनात्मक तौर पर, ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पर जो है आ, वो गड़बड़ी रही कि एक कोटरी हावी हो गई Congress पर, जिसकी वजह से आ, आप नाराज हुए और आपने पार्टी छोड़ी और आपको वहां पर रहना मुश्किल लगा। लेकिन एक सवाल आता है यहाँ पर विचारधारा का। आप Congress से जुड़े हुए थे क्योंकि Congress एक सेकुलर पार्टी थी और BJP पर हमेशा आरोप लगता रहा कि BJP एक सांप्रदायिक पार्टी है। BJP के ऊपर ये भी आरोप लगा कि BJP जो है लोकतंत्र को खत्म करना चाहती है। तो आप विचारधारा के स्तर पर फिर कैसे अपने आप को एडजस्ट कर पा रहे हैं इस पार्टी में, जिस विचारधारा के साथ आप इतने सालों तक राजनीति में जिए, अचानक में एकदम विपरीत विचारधारा के साथ आप कैसे एडजस्ट हो रहे हैं?
लेकिन देखो, विचारधारा विचारधारा रहती है। महात्मा गांधी की विचारधारा थी, सबको मान, सब मानते हैं, वो भगवान राम में भी मानते थे, एवरीडे प्रार्थना करते थे, और वो और काम में कॉम्प्रोमाइज करते थे, कभी प्रार्थना में कभी नहीं करते थे। तो भारतीय जनता पार्टी जो है वो भी वही करती है। दूसरी बात आई कि भाई यहाँ विचारधारा में आप लोग, ये BJP आपके लिए अस्पृश्य है, लेकिन उस समय जो जो बची कुची आज शिवसेना बची है उद्धव ठाकरे जी की, उसके साथ तो आपने सरकार बनाई, उसको सपोर्ट किया। और जो एंटी जो गुजरात जो गुजरात के लोग थे उनके अगेंस्ट में हमची मुंबई चलाई जिन्होंने, और जिनकी जिनके लिए बहुत ही मान, माना जाता है कि वो कठोर लोग थे, उनके साथ कर लेते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी में तो ऐसा है नहीं। वो तो आज मोदी जी की स्वीकृति दुनिया में है, हर जगह है, और जहाँ जाते हैं वह वहाँ गांधी की बात करते हैं यहाँ। और उन्होंने भी हम हमारा अहमदाबाद में साबरमती आश्रम है महात्मा गांधी का, लेकिन ये साबरमती आश्रम जब महात्मा जी ने वो जमीन ली थी, 160 एकड़ जमीन थी, आज वो 160 एकड़ में से सिर्फ 5 एकड़ का साबरमती आश्रम रह गया।
किसी को हमारी सरकार आई, किसी ने उसको टच नहीं किया कि चलो जरा अच्छी तरह से बाहर वाला एरिया ठीक कर दे। नरेंद्र मोदी जी ने खुद ने आकर ये प्रोजेक्ट हाथ में लिया। इतना ही नहीं, पाँच एकड़ की जगह अभी 75 एकर्स का ये उसका जो पेरीफरी डेवलप हो रही है और उसके लिए वो खुद भी आए। सरदार साहब थे तो वो Congress के थे, तो आ, सरदार साहब का मेमोरियल क्यों नहीं बना? नरेंद्र मोदी जी भारतीय जनता पार्टी ने हाथ में लिया और देश का सबसे अच्छा मेमोरियल ये केवड़िया में आज बनाया।
केवड़िया।
तो ये काम, ये कौन कहते हैं कि भाई विचारधारा के कोई है? महात्मा गांधी की विचार विचारधारा थी, सरदार साहब की विचारधारा थी, लेकिन काम तो किसी ने, हमने Congress वालों ने किसी ने नहीं किया। ये काम तो भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं। तो ये ये बात गलत है कि भाई आइडियोलॉजी सूट नहीं करती। महात्मा गांधी हैं, वो तो उसके जब जीवन का अंत आया तब भी उन्होंने हे राम बोला था। तो राम का मंदिर बना, Congress पार्टी पहले से कहकर आई थी कि ये जो राम मंदिर है उस कोर्ट के फैसले के आधार पर बनना चाहिए, फैसला फेवर में आए तो बनना चाहिए, जबरदस्ती नहीं। भारतीय जनता पार्टी, नरेंद्र मोदी जी सभी ने आंदोलन भी किया, सत्ता में भी आए, लेकिन उन्होंने जबरदस्ती ये जमीन अधिग्रहण नहीं की। जब सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दे दिया उसके बाद सब लोगों ने स्वीकार स्वीकार किया, मुस्लिम पार्टी ने भी स्वीकार कर लिया कि भाई अभी कोर्ट का जजमेंट आया है वो सर आंखों पर हमें मंदिर बन गया। मंदिर में इनविटेशन मिला प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव में कि Congress में से आप आइए, तो अब अभी तो कोई पॉलिटिकल मुद्दा था ही नहीं, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पर मंदिर बना था। सिर्फ नरेंद्र मोदी जी जो उसके प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव में आने वाले थे, यही एक एडिशन था। तो हमारे सरदार साहब का ने यहाँ सोमनाथ मंदिर बनाया था, तो सोमनाथ मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव राजेंद्र बाबू, राष्ट्रपति राजेंद्र बाबू ने कहा था, उस समय किसी ने विरोध नहीं किया था। अभी मंदिर बना तो आपने ये आमंत्रण को स्वीकार करना चाहिए, जाना चाहिए। अरे न जाओ तो कोई बात नहीं, लेकिन जिस तरीके से आपने स्टेटमेंट इश्यू किया पॉलिटिकल कि we are declining the invitation and it is a political project of the BJP RSS, तो ये मंदिर बने जिसके साथ पूरे देशवासियों की भावना थी, ये भावना को आप इतना इतनी हद तक नकारते हैं तो तो आपको ये एनजीओ बन जाना चाहिए। पॉलिटिकल पार्टी के, पॉलिटिकल पार्टी तो हमेशा जन भावनाओं की सम्मान करती है, तो ये सम्मान नहीं हुआ। उसका मतलब ये है कि वो उनकी आइडियोलॉजी थी महात्मा गांधी की थी, उनसे बहुत दूर हो गए वो।
एक आखिरी सवाल है अर्जुन जी, आपने तो पार्टी बदल ली और आपने बताया भी कि किस तरह से इस विचारधारा के साथ आप जुड़े हैं, लेकिन जो आपका अब तक आप जैसे विधायक चुने गए, आप बाईपोल भी लड़ रहे हैं, तो जो आपका वोटर बेस था वो मुख्यतः माइनॉरिटीज़ से भी आता था, दलितों से भी आता था, तो आपको लगता है कि पार्टी बदलने के बाद जो वोट ट्रांसफर्स होंगे आपकी तरफ?
देखो, आज के दिन में चुनाव में अभी नॉमिनेशन फाइल करना भी बाकी है, लेकिन आप मुझसे ये मैं कैमरा के सामने बोल रहा हूँ कि मैं 8200 वोट से की लीड से यहाँ ये चुनाव जीता था। अब रेजिग्नेशन दे देकर मैं भारतीय जनता पार्टी के सिंबल पर चुनाव लड़ने वाला हूँ और ये चुनाव मैं गुजरात में, पोरबंदर का ही नहीं, पूरे गुजरात में रिकॉर्ड ब्रेक लीड से ये मुझे जनता यहाँ की जिताएंगे। इतनी खुश है कि हम कुछ यहाँ जाके हमारे शहर के लिए, हमारी कंस्टिट्यूंसी के लिए, राज्य के लिए ये मैं कुछ कंट्रीब्यूट कर पाऊँगा। ये ये जो है अपेक्षा जनता की, ये आज के दिन में ये है। आखिर राजनीति में हम जीवन में, लोगों के जीवन में बदलाव चाह लाने के लिए आते हैं और लोग भी यही चाहते हैं कि राजनेता जब सरकार या चुने हुए प्रतिनिधि भी यही काम करे कि हमारे जीवन में कुछ बदलाव लाए, और ये बदलाव हम लाएंगे।
जी धन्यवाद अरुण जी। कैमरामैन राजेंद्र दयालकर के साथ जितेंद्र दीक्षित, NDTV India के लिए पोरबंदर से।